कि haha अर्ध मयदा है सब्कतुर अर्थ मुझे मयदे तरे ने मुझे मदे रिंज़े MP2 मुझे मैं लॉओ defence मुझे थोक यख़द रहते दोगो मेलमे लोक्रों कि रहते और भी क necesario है k wykon कdid यंद नहीं सो के ला इपर कि लूज करें को कै लो करें के लग记 कर दो कर दो कर दो कि अधिक जान हजारा अफ़तें और उस पर नहीं वसी बत यह कि आप लोग मुझे मनने नहीं देती यहीं तो अपूछता है तुम काई को मरना मंगता है मेम साप पहले मज़े डूब जाने दीजिया फिर बताऊंगा अरे जब तुम दूबी जाएगा तो बताएगा कौन यह जमीन बताएगी आसमान बताएगा घर घर में मेरा मातम होगा कौन जाने आप लोग भी रोएं जुगनू मालूम होता इसा स्कुरूट हिला है जुगनु? किसका मन हम जुगनु? कसे लो कुकारा झुगनु? कहा हए जुगनु? हमारा नाम जुगनु है क्यों? हमारी मंगेतर का इनाम जुगनु है एय तुम बहुत गरवरवल आदमी मालुम होता है छलो छोग जआ बंठ ढूंम जाओ आज तो तुमने कमाल ही कर दिया, तुम लोग ने खाना भी शुरू कर दिया, ये शुरू नहीं भाई साव आखी नहीं है, ये सूरच का हिस्सा, बस ये दो केले और एक मसंभी, अरे भायो, अरे इतनी तरकीब लडाई हमने, इतना चिलाए हम और उस पर इतना थोड़ा खान अरे ये तो बता, तीनों में इच्छी कौन थी, यार वही सारी वाली, हाथ तो यार वह तेरा पकले थी, मैं तो करंट मेरे पास हो रहा है, अरे बाप, बापे, वो देखो फोजा आ रही है, मशीन गनर, कार्टूस सब इकठे हैं भईया, तयार हो जादे है, तो अरे तो अ में मघरिब पढ़के होंगी, ऐसी खुद सर इतिया, तिल में मघरिब पढ़के होंगी, ऐसी खुद सर इतिया, अधि पी दिया, उखिया, को आ तो अनौन्सन्स? मैम साथ क्या मांगती है? शॉयद लिवनेड मांगती है SHUT UP! हम पूछना मांगता है तुम लोग हमारा खाना क्यों खा जनाब उधर कहां छिप रहे हैं जरा सामने तश्रीप लाइए इसलिए दूम मरना चाहते थे मैं मर जाओंगा मैं जान दे दूँगा हट जाओं मैं डूम मरूंगा हमारा खाना हजब करने के लिए हम अरे साहब पेट के लिए इनसान क्या नहीं करता है चोरी भी करता है डाका भी डालता है शर्म नहीं आती है कहते हूए मर मर के हम ओरतें खाना पकाएं और मर्द खाएं यह कहां की शरापत है ये तो हमारे हंदुस्तान की पुरानी रीद चलिया आई है क्या ओरतें पकाएं और बर्द खाएं अब हम लोग क्या खाएगा तुम्हारा सर्थ वो तो आप बड़ी देर से खा रही हैं और अब मेरे ख्याल में आप लोग ठंडी हवा खाईएं तुम्हारा खाना खाकर भी इस पाफिक बहुता है तुम्हे शर्म नहीं मालम होता लायर दिलीप पानी लापानी कितनी देर से खाएं अच्छा दिलीप सहाब आप 20 में शामिल हैं अब हम समझा ये तुम्हारा कोलज कर चोखो लोग मुझको नहीं माननता ये खाना आप लोगों का है बड़न मैं अरे जलीप तो कैसा था कि मेरा कोई नहीं है यहाँ तो खांदान का खांदान है यार बड़ा चिपार उस तन निकला अच्छा लाओ इसी बाप पे किसी का ह इसाइब आप अब यहाँ नहीं बता सकते कि किसी है लेकिन इतना जरूर जानते हैं प्यारे कि यह है किसी लोडीया है करेंगा क्या थोड़ यार तेरी हर बास जनानी होता हुआ इसका स्लीपिंग पाजाओं बनवोंगा वो अपनी याद दिलाने को एक इश्क की दुनिया छोड़ गए वो अपनी याद दिलाने को एक इश्क की दुनिया छोड़ गए जल्दी में लिपीस्टिक भूल गए रूमाल पुराना छोड़ गए वो अपनी याद दिलाने को एक इश्क की दुनिया छोड़ गए आशिक जो हुए थे हम उन पर दिन रात लगाते थे चक कर सब कुछ तो बताया हमने मगर पिट जाने का दिलाने को एक इश्क की दुनिया छोड़ गए मुफलिस थे जनाबे मजनू भी सुनते हैं जब उनकी मौत आए पाकित से ना निकली ही कुपाई लेला का वो कुंदा छोड़ गए वो अपनी याद दिलाने को एक इश्क की दुनिया छोड़ गए वो अपनी याद दिलाने को दालवार दिखा कर हमने कहा कर दे हो हमें तुम क्यों दुस्वा सुन लोगी किसी दिन मुरली दर इस इश्क में दुनिया छोड़ गए वो अपनी याद दिलाने को एक इश्क की दुनिया छोड़ गए हमको अकेला जोड़ गए यार अगर तु नाई की खानदान से नहीं तो दरजी तो तु जरूर है यार महाद तो कुछ ऐसा ही होता वरना तु इतनी जल्दी चादर और काट चाच तर ये पदामा बिटा कैसे सी लेता है क्यों अब लोग जलते हो देखना अभी क्या रात को जब इसे पहन कर सूँगा हला मिस जोलिये, कम इन, कम इन का हो, मैं नियो रख लियो का देखो तुमारा चोक्रा लोग हमको बहुत तंग किया चाह वा बहुत खराब बात किया, मेरा मजाक बोला वो लोग पिकनिक पर हमारा खाना खा गया हमको भूका मरना पारा चोक्रियों का लिप्स्टिक पाउडर कांगा सब चोड़ी किया और तुम जो हमको रेशमी चदर प्रेजन किया था वो भी ले गया ओ माई गाट कौन-कौन था हम सब कुने ये कुछ आनता है वो लर्का जो जुगनू के गाउं का है क्या नाम ओ येस दलीप चप्राशी, सब लड़कों को बलाओ ये कि चमया के बन्ले धर्यों का ये हो तो हुई की तारे मोठ है ये क्या बहुता है आपकी तारीफ कर रहा है ओ रामू, तुम बहार थेरो मैं अभी तुमारा बंदोबस करता हूँ तरी जल्दी बुलायो, नहीं तो गुस ही आओ दियर हमने उचादर तुम्हें मुभबत की निशानी ली थी तुम्हें उसको हर वक्त गले में रपेट कर रखना चाहिए था तुम्हें इतनी लापरवाई चे रखा के लड़के उठा ले गए मालूप होता है तुम्हें हमसे प्यार ले नो नो दियर, आइसां मत बोलो याई कमिंजार आईए, तशरीफ लाईए ये भी था, ये भी था और ये भी था फेर ये, आप लोग सब इधर आईए ओ, मिस्टर सूरज आज आज आप सुबा सुबा यहां कैसे तशीफ लाए जिकल में यहां किताब भूल गया था मेम साब को आप लोगों ने बहुत परेशान किया पिक्निक पर लड़क्यों के खाना क्यों खा गये मेम साब की चादर कहा है —बबरी मेट्रि की चादर बाज अगी जणब बाजबलाद लड़क्यों के चीजने क्यों घाप कर नहीं आप लगों को शर्म नहीं salah गाये विक्रत बदर को बनाब खार्जये ये से हमोश हमारा चादर किदर खाए उदर क्या है जा देख रहो दरा कुछ नहीं प्रदर साथ कुछ नहीं मैंसा आप गवराये मत आपकी चादर मिल जाए प्रफेसर साथ आप इन सब लोगं को जाने दीजिए मैं साम तक जादर धून निकालूँगा मैं वादा करता हूँ अच्छा आप लोग तो शिफ ले जाएए आएंदा कभी ऐसी हरकत ना कीजेगा जाहिए नाथ मैडम आप ती लल्कियों ने किता चंदा जमा किया तुम्हारा लडकों से ज्यादा जमा किया है और भी कर रही है वेरी गुड़ वेरी गुड़ नाप में साब को स्टेई दिखाऊ यह तर्व आए तेंक्यू मैडम यह स्टेचू देखा आप ने ओ इस फाइन बीटिफुल नाप इसे स्टेच बले चलो मैडम इस स्टेचू पर हमां तमाम ड्रामा बेस है जिसका ब्राव में संगतराश इसके पीछे बहुत बड़ी ट्रेजदी है बेचारे संगतराश ने इसके बनाने में अपनी तमाम जिंदिगी खत्म कर गी हाई झाल प्रियके प्रॉट टेज़ी आप अपन्थ आप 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 कुमंगे मंगे मंगे दिल की मतली मुश्कुराई जिन्दगी अपनी मंगे दिल की मतली मुश्कुराई जिन्दगी अपनी लालाला लालाला लाला वो शाम क्या शाम सुगानी थी, फुलों पे जवानी थी क्या शाम सुगानी थी फूलों पे जवानी थी उन शोख निगाहों में उल्पत की कहानी थी सुनते ही जिसे पल में हल चल सी मची दिल में महरबच लेके अंगड़ा की जहां हूँ दिल की अपनी मंदी दिल की मतने मूं स्कुराई जिन्दगी अपनी हम दिल को लगा बैठे हो हम दिल को लगा बैठे क्या दुनिया बता बैठे क्या दुनिया बता बैठे एक प्रेम के दिलता को अंपूल चड़ा बैठे जो चांसा प्यारा है इस प्रेक की नईया का अब वो ही सहारा है अब वो ही सहारा है लगाई ये वो ही अब पार नईया दिल की अपनी कमंदी दिल की मतने मुश्कुराई दिल में अपनी सिकर्दी आजाई दिल के दिल के दिल के नईया दुनिया दोन लगाई वो ही मंजर है आंखू में वोही मंजर है आंखू में तुही की याद चड़ पाए यही कि याद चड़ पाए यही आशा लाला लाला यही आशा है अब मन की वही चलिये वही चलिये वही चलिये वो महतिल पाय जिस मैं दिल में दुमिना रुट गई अपनी मंदी दिल की मतने मुश्च राई जिन्दगी अपनी मंदी जुगनू क्यों बहुत याद सता रही है मुझे किसकी याद सताएगी बनो नहीं हमें सब वालूम है जुगनू अरे तुम लोग किदर क्या करता है मेंचन साब और चंद लेने ले गया अरे हम लोग तो भूली गए थे इसलिए तो मैं कहती हूँ चुप चुप उतने चलिए आप लोगों को चंद नहीं मिल सकता मैं लड़कियों से वादा कर पिताजी घर में नहीं थे वरना उसे वक्त उन्हें चंद मिल जाता हमें भी तो उन्हीं लोगों ने आपके पास भेजा है यह कैसे हो सकता है आप लोगों को चंद लेने के लिए वो लोग कैसे भेज सकती है यह तो आप जानते हैं कि हमारा और लड़कियों के कौलेज एक ही है हम लोग सिर्फ पढ़ते अलग-अलग है चंद लड़कियां ज आज एक दूसरे महले में चंदा लेने गई हैं और उन्हीं लोगों ने हमें आपके पास चंदा लेने के लिए भेजा है तो आपने पहले क्यों ने बताया जा बेटा इने चंदा लाके दे दो कि यह मानने वाले नहीं अच्छा जे दो बता लेजिये शुक्रिया जा रहे है तो आप लोगों ने क्यों तकलित की चंदा तो हम ले जा रहे हैं क्या मतलब इन लोगों ने आपके नाम से चंदा ले जा रहे हैं आप लोगों नहीं तो आखिर कहा था कि इनके चंदा ले लिया है बिलकुल ठीट आप लोगों नहीं तो आखिर कहा था कि इनके चंदा ले नहीं कहा था क्यों कहा था क्यों जनाब आप लोगों देखिए वह नमस्ते अच्छा बहुत इन लोगों नहीं तो नहीं देखिए अच्छा तुम लोग चलके चौक ने ये पंक्चर ठीक करा भाई मैं धरा घर से होई आता हूँ भाई तेरे भाई तेरे भाई मुझे पिताची से बहुत जरूरी का नबाद मैं खोडी जर में आता हूँ ना इस जो कह रहा हूँ जल्दी फूरे दा भाई आता हूँ लो भाई उठाब में पिताब जल्दी फाई साथ मेरा लाल भी है यहां चंदा ज्यादा मिलेगा हाँ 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 है रही जर्दी तो यहां भी आगया अब यहां भी तश्रिफ लेए जी कुछ और अख़ग बढ़ करने के लिए? रास्ता रास्ता ठेर यह जब तक हम लोग चंदाने लेने आप आगे नहीं जा सकते अरे साहब चंदा आप लोग बड़े शोख से लीजिये लेकिन मुझे तो अंदर जाने दीजिये आप आप नहीं जा सकते और यहां अब मुझे अपने घर में नहीं जाने देते जब रोके गय तो अपना घर बल्टाने लगी करेखे तो मैं आपको कैसे यकीन दिलाओ नोगे निढूं कि एक दिलार जड़ी से बडसे चंदा worries me आप मैं बडसे मेंगे चलियो चलियो इत ठीक है, ऐसे ही होना मांगता है अरे यहां तो कोई भी नहीं सब दरवाजे ही बंद है चोचा बाबू यह पच्छा पाबू जी पिछले दरवाजे से कहया है तुम क्यों पूछता है पिदाजी घर में है घर में कोई नहीं सब लग बजार गवाओ कोई गंटे बजावता है सुल चुल मालूम होता है यह घर का घर अप्यूनी है बेल की आवाज किसी को भी सुनाई नहीं देती आईए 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 बड़ी जल्दी तश्रीफ लाए केका पोचत हो राय साफ घर में है हमे हमे अच्छा उनसे जाकर कहो कॉलिज की लड़किया चंदा लेने के लिए आई है बैठका में बैठा बैठका बैठका इन जा लड़की से और करना रिए बस एक लड़की रहा族 लाय के लिए ज़गे पापुजी मैं जाए अगर बाबुजी आये बणा देना है इंदा देना हम आई देना Listen Haa चला, भीतर गुलाद है चला, चला, चला सुब नाही, अकेली एक जनी क्यों है, अकेली हमार मालिक भीड़ बार बबस से बहुत गबरा उत रहे अच्छा तो भुला, क्ये चली लताक, तुम चली जाओ, तुम्हारी साड़ी आड़ी भी जरा ठीक है नई भाई, मुझे न भेजो, आज मेरी दहनी आख सुबह से रह रहे कर फड़क उपती और अगर कहीं महाँ दब गई, तो गरवड़ी हो जाएगी मोनद, तुम चली जाओ, मैं? एह, तुम्हारे सहाब जवान है या बुड़ी है? दोईनों है, बड़े रंगी ले, बड़े मौजी, देगा कुछ तो ते दे तहे कुछ ना बबा, कुछ का कुछ मिले तो जुगनू, तुम ही जाओ शकल भी अच्छी है, ड्रेस भी और बात तुमसे अच्छी हमें से कोई नहीं कर सकता तुमें जाओ, जाओ, जुगनू, बुड़ा हो तो कैश ले ले लेना और अगर जवान हो तो क्रास्टेक भी चलेगा आवा, आवा जलाजू, कहां तुमारे सेर सहाब है? ये रहे कामरवाब, आवा ये का रहे है बावुजी नमस्ते नमस्ते हमारे कॉलिज में ड्रामा होने वाला है हम चंदा लेने के लिए आए हैं आपके पास तो और पास आईए बैट चाहिए हाँ, तो क्या फर्माया आप? आप इस मकान के अंदर कैसे पहुच गए? अजी मैं तो पहले ही कह रहा था कि ये घर मेरा है वो तो खैर हुई जो पीछे दर्वाजा था वरना आप ने तो घर निकाला दे ही दिया था फिर तो बहुत तेज है तो सुनिये तो ये क्या? छोड़िये मेरा हाथ क्यों छोड़ो? नहीं छोड़ता मैं तो बदला ले रहा हूं कैसा बदला? उस दिन जो आपने मेरा हाथ पकड़ा था क्या-क्या मिननत तेंग की थी छोड़ा था आपने? मगर वो तो आपकी जान बचाने के लिए था तो अब आप क्या समझती है ये हाथ छोटा तो मैं जिन्दा भी रहूगा अच्छा, मेरा हाथ छोड़िये बाहर सब लड़कियां बैठी है जुगनू अभी तक चंदा ही ले रहे है छंदा जारा नमपा मालूम होता है अच्छा, मैं अभी देखकर आती हूँ इत्वाप एक बाड़ होता है बार-बार नहीं बार-बार वो ही होता है वरना कहां आप, कहां मैं कहां वो पिक्निक कहां वो चंदा और ये घर उस पर मज़ा ये कि मैं बुलाना भी आप ही को चाहूं और आप ही आएं भी मुनद भी हो देजे के रह गया है मालू होता है राय सब सरेज का कारोबार करते हैं जो जाता है बस चिफक के रह जाता है उस पतंगे की तरह जिसने पर निकलते ही दीबग देखा खुशी से भूला न समाए गिर्थ फिरे चक्कर लगाए मुचू में जलता जाए अरे ये सब लड़किया कौन है पिताजी ये तुमरे कॉलेज के लड़किया है से चंदा लेने के लिए आई होंगी शेशी तुम्हारा मकाल है हाँ हाँ हम लोग तो यहाँ बड़ी देर से बैठे है से च्मिया हाँ बंसी अबे भागता क्यों है देख कुआरे लाल पानवाले की दुकान पर दर्जी खड़ा है उसे जाकर कहए कि जल्दी मेरा सुर्ण लेकर रहे उद्र कहा जाता है पत्तमीज कहिए का क्षिवाद कर दोजू दे ऐगा माई तुप देखनेंगे यहान मुशिवाद हो जाए है अजय कर दोजू कि जो से मिन नाना की लड़ा है प्यूंत जो एजू जोग जाना चाहिए इस न्देने तुमाँ खरापकर दिया है अजोन अंदर जी कर लाए कही शे ए पंसी पंसी ये काई की आवाद है क्या है वहाँ कुछला ही हजूर जुहा सार काटा कुटी बचाए अबे बापुजी को बाहर बेच इसी तरह बाहर बेच ये लड़के चंदा लेने हैं हजूर बाहर शकुरियन चंदा मांगता है जा उनसे कहा दे कर चंदा मंदा नहीं मिलेगा चंदे का पच्या हम लोग कब तक यहां इसी तरह चुपे बैठे रहेंगे जब तक पिता जी यहां है अगर वो रात तक यहीं बैठे रहे तो तो हम भी रात यहीं बिता ही अरे वाँ क्या हर्च था कि हम उनसे साफ कह देते कि हम चंदा लेने के लिए आये हैं अर्य अगर यह तरकीम नहीं लगाते ही तो हम यह दूसरी के तने खरीब के ज़िए कितने पास इस हमारी बाते हमारे दिल अच्छा तो यह सब आपने जान भूच कर शिरारत की है मैं उठती हूँ जाओ जाओ पिता जी ठरो ठरो भाईया अरे जुगनुबै जुगनुद जुगनुद यह क्या हो रहा है यह कौन है जी जी मैं चंदा दे रहा था अबे यह कौन सा फ्रांसीसी कैदा निकाला है चंदा देने का जी नहीं हम लोग तो आपके डर की वज़े से छुप गय थी यहां अगर करना हो तो तू खुलम खुलाईश कर सकता है इस मकान में यही न जी नहीं मैं तो जुप रहा हूँ तुम काली से चंदा लेने आई थी यह यह नहीं वर्माइंग करने क्या हुआ यही तालीम है जिसके लिए चंदा वसूला जा रहा है घर-घर वेहयाई की यह हद क्या हुआ क्या हुआ जुबनु मैं बताता कूँ यह और हमारे सुपूद सोफे के पीशे बैख कर प्रेम फर्मा रहे हैं क्या तुम लोगों को कालिज में यही सिखाय जाता है इसका जवाब तुम्हारा प्रिंसिपल देगा जाओ कोई चंदा मता नहीं है जाओ तुम हमारा नाम बदनाम कराया अपना भी और सबसी ज्यादा का क्या कहेगा लोग तुम्हारा अपनामी डैडी हमारे उपर चोड़ा है तुमको उनको क्या जवाब देगा जब तुम्हारा ये बात सुनेगा मगर मेटरन साथ नहीं कुछ नहीं तुमको सजा मिलेगा तुम्हारा होस्टल से निकलना तीन हफता के लिए बंद जाओ महबत के बाद तो लोगों को अंदे होते दिखा लेकिन महबत के पहले नहीं ये यार तेरी पहली मिसाल रही अच्छा खेर चोड़ो अब जो हुआ सो हुआ अलेवा, उस खरीब ने मेरे लिए सब कुछ किया और मैं उससे योहीं जाने थी उस पर क्या-क्या बीती होगी उस खरीब का बोर्डिंग से निकलना तुक बन होगया अब उससे माफी मांगी जाए तो क्यों कर मैं इतर्की बताओ हाँ बता तुम लड़की के बाप बन जाओ क्या वक्ति हो यार भाई मेरे वक्त पढ़ने पर लोग गधी को बाप बना लेते और तुम तो लड़की के बाप बन रहे हो फर्स फ्लास तरकीव है जुगनू से मिलने की हमसे क्या छुपाना हमने तो खुद चीपकर तुम्हारी और सूरज की बातें सुनी और देखी हैं तुमने क्या देखा वही दिपक के सामने पतिंगे का नाच जो खुशी से फूला ना समाए गिर्द फिर एक चकर लगाए मूँ चुमे और जलता जाए तुमने यह सब देख लिया जुबनु बावा मेम साब आपको आफिस में बुला रही है हम पाट करेंगा ड्रामा में ऐसे कुम बोला तुमको प्रोफेसर रूमिया साब कहते थे नाए नाए वो मजा किया हम पाट नहीं करेगा प्रोफेसर सहाब आपकी बड़ी तारीफ करते हैं अक्सर किलास में भी अच्छा तुम क्या पिएगा चाही या काफी जी कुछ नहीं मैट्रिम सहाब आपने मुझे बुलाया है मैं रुपय देने आया पहली तारीख में अभी सात रोज बाकी है क्या चाचा जी ने अपकी जल्दी रुपया भेज दिया हाँ शायद उन्हे गाउं जाना होगा ये रुपया मैं तुम्हे अपने पास से दे रहा हूं शायद तुम्हे जरूरत होगी शुक्रिया अच्छा जिब चाचा जी भेजेंगे तो तुम ले लेना लू या नलू वो भी तुम्हारा ये भी तुम्हारा और मैं भी तुम्हारा बनना चाहता हूं क्या मतलब दिली बाबू? लड़कपन हम दोने साथ बिताया अब जवानी आई ये भी क्यों ना साथ बिते? ये आपको ये क्या हो गया? नहीं जुगनो मैंने जब से सूरज का और तुम्हारा मामला सुना है मुझे चैन नहीं परता मैं चाहता हूं तुम मेरा हाथ थामो कोई दूसरा तुम्हारा हाथ थामी ये मैं नहीं देख सकता खरगाना अपने वक्त पर अच्छा मालू होता है बेवक्त की शेहनाई फुजूल समझी गई है वो क्यों? जब तक बेपी ये न कर लूँ कुछ तेह नहीं कर सकती ये रुपए वापिस लीजे क्यों क्या वात हुई? अभी मुझे इनकी जुरत नहीं मैं तुछ सहाब आरही है अच्छा मेरी तरफ से चाचा जी को नमस्ते लिख देना अभी मारा है अभी मारा है अभी मारा है अभी मारा है येस आप क्या मामता? ये मैं अपना लड़की से मिलने के लिए आया कौन लड़की? जुगनू ओ जुगनू आप उसका कौन है? मैं उसका पादरू पादरू इसका पादरू और आप? ये उसका मामा हलो एक्स्कूज में चप्रों से कहने लगे लड़कपन साथ बिताया है तो जवानी भी साथ बिते लो अब जवानी भी मेरी साथ बिताना चाहता है में साहब मैं ये बरदाश्ट नहीं कर सकता कि मेरी लग की घर घर जंदा मांगती फिरे मैंने उससे यहां तालीम हासल करने के लिए भीजा है भीख मांगने के लिए नहीं क्यों साहब आप भी बोलिया आखिर मामा है बहुत ठीक है गुरेराई साहब कालिज का काम में कुछ शरम नहीं ये भीख नहीं होता ये जुगनों के बदनामी कैसा हुई और ये सूरज कौन है नए नए बदनामी का कोई बात नहीं अरी करता हूँ हाँ हलबता मुसका कोठी से बहार जाना बंद किया मैं भी यही सोचता था कि हमारी जुगनों ऐसा तो नहीं कर सकते राई साहब तुम्हारा चुक्री देखने में तो बहुत अच्छा है होने सकता है सब जुटो राई साहब बहुत देर हो रही है मैं साहब मैं जुगनों से अलग मिलना चाहता हूँ ओके चपरासी किधार मर गया ओ चपरासी चलिए हम आपको ले चलता हूँ तुम्हारा चाहता हूँ दलीप ही आया था रुप्या देने के लिए यह यह आपको चलिए इस वे जुगनों यह तुम्हारा डैडी आया है जुगनों तुम्हारा और सुर्ज का मामला सुगना वो तो खर हुई जो मेम साहिब ने बता दिया कि यह सब छूटा हम्हम तुम इतनी घवरा क्यों रही हूँ हम्हरा आप नमस्ते सब भूले नमस्ते पिता जी जीति रहो बेटा जीति रहो मैं ये सोच रही थी, कि आप यका यक यहां कैसे आ गए? बहुत खास इसी वज़ा से मैं आ रहा था, जी सुनकर. मगर इक क्या मज़ाख है, अपने घर से निकलवाने के बाद अब क्या चाहते हो? बोर्डिंग से भी निकाल दी जाओ? यहां साब बिगड़ लीजिए अब आप, जानते हो तुम्हारी वज़ा से क्या हुआ मेरे साथ, बदनामी की बदनामी हुई, और बोर्डिंग से निकलना भी बंद हो गया, देखी साब, मैं वाकी बहुत चर्मिन दा हूँ, और सिर्फ माफी मामीने के लिए आया हूँ, यह अब गलती वाक्ते सब मेरे की, अले कलिये साब, आपे कुछ सफारिश कीजिए ना, कोई माफे आपी नहीं मिलेगी, निकल जाएए यहां से, जाएए अच्छा सा हूँ यह लिए अपनी दाड़ी लगा कर जाएए, अब क्या चाहते हैं, हम यहां से खड़े खड़े निकाल दिया जाएए तो फिर बैट जाएए, आईए अच्छा जुगनू, अब तो इह माफे दो, मैं तो चले घर, कल फिर आपके तुम नाराज माले आती है मैं नाराज हूँ या नहीं, पहले आप यह बताइए, कि आपको हिम्मत कैसे पड़ी यहां आने की अगर मैटन को मालम हो जाए, तो क्या होगा प्रेमी अन्जाम को कभी नहीं सुझे अन्जाम में मुहबत किसने सोचा, होग वही जो होना है सारा जीवन सुख में कटे है या सारा जीवन रोना है बैटो, बैटो जुगनु तो तुम सचमच नाराज हो तुमेरे दिल के अंधेरे में अपनी चमक से उजाला कर दो उल्टी बात, जुगनु तो खुदी सूरज की रोशनी में खो जाता है और माफ कीज़ेगा मेम साब, आपकी उम्र क्या होगी? तुम क्या समाजता? मेरी नजर में तो यहीं 20-21 या जादा-जादा-22 ओ रेली? हम ऐसे मालम परता? अरे बिलकुल साब, और माफ कीज़ेगा मेम साब, चेहरा भी खूब है और जिस पूरा डंपलॉट यानि जिसका कोई जोड नहीं, डंपलॉट बड़ा मुश्कल से ऐसा बाड़ी बनाया, वो खुट कसरत करता है हम ड़सी माफ कीज़ेगा मेम साब, मैं सेरा देख सकता हूँ शूर अब बड़ा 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 माफ कीज़ेगा मिस्टर, हमारा कॉलज में ड्रामा होन वाला हाँ थो आप चंदा दो चंदा जरूर जरूर यह तो हमारे ब्रदर इंबा साब है इन्हा जन दीजी अभी में देता हूँ जरूर हम उनसे भी जाकर लेंगा वह भी आये जहीं आपे? यह तो हम उदर जाता जुगनू, तुम्हारा डादी की दा? बातरूम में कोई खास काम मेटरन साब यह समुन से ड्रामा के चंदा लेने आया है पता जी जल्दी निकलिये ना मेटरन साब यहां बैठी हुए आपका इंसिजार कर रही है मेटरन साब आप चलिये मैं डैडी को लेके आती हूँ ने, हम खुद बहुनन मामता है बात्तम अर्ट यह द्धेडी आता है बाज़ी आजसे उ difक कर वाफ करह एंसे सरेतoons बाफ कि अलैक सकते हैं माफ की चीशका ... कली को एप भाफ, झाल आ कर अ… खर। तेड़ी, मैं तुम सहाब आप से चंदा लेने के लिए आई तो जरूर, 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 हम तुमें घर जाकर पचास रुपए भजवा देंगे, तुम में सहाब को दे दिना, और में सहाब एक बात, वो जगनु की सजा है न, वो आप माफ कर दीज जरूर, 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 आपको नियुक्त करना चाहिए जिन्होंने अपनी लल्किया देकर आप लोगों की मुश्किले आशाल कर दी अब आप लोगों को चुडिया नहीं पहनना पड़ेंगी न दनाना पाठ करना होगा अब अब पर्फेसर साहब मैं इनसे ज़्यार अच्छा काम कर सकता हूँ मैंने हमेशा कॉलिज में हीरो का पार्ट किया है और प्रफेटर साब मैंने भी कभी हीरो के लवा और कोई पार्ट नहीं किया मैं इसे ज्यादा अच्छा कर सकता हूँ फैरो भाई, अपनी समझ में कुछ नहीं आता मैंने साहबा, आप ही फैसला कीजिए के हीरो कौन बने हाँ हाल में, आ, नो, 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 हैरों जिसाइड करे हीरो कौन बने कम आन, बोलो जलीब जलीब बर पुर्दार, मैं न कहता था भगवान को समझ लेना आसान है, लेकिन और अवरत जाद को समझना बहुत मुश्किल है कहां कौली चित हुई है आके? अमा हाँ यार, मुझे तो बिलकुल उमीद ही नहीं थी सूरज बिटा, ना जाने कहां बैटे, फोड़ा क्राए हों रहा है, जुगनु नो तो मेरी उमीद और पपा नहीं फिर दिया दुब्दू हो तुँ और जिसको दिल से जाती है, उसका नाम जुबान पर कभी नहीं लाती कुछ भी हो, जुलीप को मैं जुगनु के साथ हीरो नहीं देख सकता अब क्या हो सकता है, क्यों, सब कुछ तो तो ते हो चुका अबे तो तु यह कुछ जादूगरी दिखाए, यह तो तेरे बाया हाथ के खेल है अब बोल, बोल, कुछ तो बोल अबे यह कैसे हो सकता है, जरा परदा तो उचने दे कि अबे दो तो तो, लिगना, बोल, की सब करूपवरी तो, रो कि अबे यह कुछ थ 나오나 कि जो..." झाल झाल बीट जमानी फिर नहीं आने बीट गई तो एक कहानी बीट जमानी फिर नहीं आने ओ जाने वाले ओ जाने वाले सजीले खटीले मुसे नैना लड़ा के मोरी धड़कन बढ़ा के कहां जाए क्यों मन को दुखाए हाँ कहां जाए क्यों मन को दुखाए कहां जाए क्यों मन को दुखाए देख चिटकी है चांदनी देख चिटकी है चांदनी राते सुहानी मैं कहूँ ये जीवानी जीवानी बूत जमानी फिर नहीं आने बूत जमानी फिर नहीं आने बीत गई सो एक कहानी बूत जमानी फिर नहीं आने फिर काले काले बादल आए फिर काले काले बादल आए मुझसे रहा न जाए मैं जो लूं अंगडाई किसी का जिया देख ललचाए तो हूँ आँ बोले भाले प्यास पुजाले है जमानी बसानी बोने बाले लूट जवानी फिर नहीं आने बीत गई तो एक कहानी जवानी फिर नहीं आने बीत जवानी फिर नहीं आने ये दम भरके हैं मेले ये दम भरके हैं मेले कटे ना पलबर हमसे अकेले कोई ऐसा मिले जो दिल दे और दिल लेले कहूं मैं लूट लूट ना छोड़ जवानी फिर नहीं आने बीत गई तो एक कहानी लूट जवानी फिर नहीं आने झाल झाल कि छोड़ यार कुछ नहीं हुआ तू घबरा मत मैं सब इंतिजाम करिया हूँ क्या इंतिजाम करिया है यार जमाल कोटा अभी ये तो बहुत सक्त परगेटी भैबे मैं चाय में डाल देता हूँ अबे पजलाप शुरू हो जाएंगे सब के ये क्या तभी तो दिली फीरो नहीं बन सकेगा खबरा मत चपरा से ही जल्दी करो आपे आपी से सबस्क्राइब देखो जर्टे आप जल्दी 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 इंतिमीद रखें में जल्दी ये इधर से आपने करो देंट्राव नहीं मैं तो दोपी हूंगा सब मत्रे में आखिए केकी मज़ है तो तो तिंदिन कप भी रहा चुकर चुकर सुने है या मुकदमा पुकारो बलवन सिंग और बिहारी लाल को वाज दो बलवन सिंग और बिहारी लाल हाजी हो क्या गुना है तुम्हारा हुजूर इसने हमारा लोटा चुरी किया है क्यों जी तुमने इसका लोटा चुरी किया हाँ हुजूर हमने लोटा चुरी किया है क्यों चुरी किया हैं इतना बड़ा धोका तुमने चांदी का लोटा क्यू नहीं रखा तुमने उसको धोका दिया मुनीम जी करेस पर 10 रुपया जुर्माना हम जरीब अपनी केतियों को भून तर्पीच कर तालो अवगाते पिर हम किस तरह अपनी केतियों को आग लगा सकते हैं अंदाडा हम खरीब हैं हरी भूका रह सकता है दूसरों को भूका नहीं तेक्ता अंदाडा इस में हमारी इज़त पर अम्ला किया है अंदाडा अगर आप ने इसका कोई फैसला नहीं कियां तो यौद रखे हम जरीब पय् unlucky अब शुक्रीब वरियांट slight से जाने प्राझा fl切स अब प्रश त्ष ंप नेड़े जीन उड़ा देंगे हम परीबों की हड्डियों से बने हुए महरूप हाँ हाँ कहो पर्यादी कहो अभी अभी परता किरा ड्राप ड्राप किरादी ड्राप किरादी ड्राप आप परप्रेश से हां आप अपराव अपर आप तल्राप पाली ये बताओ कि जान कि जमाल भोटा बेटा इसने मिला तो लेकिन शीता चामोश मैं तुमाई शुरत तक देखनानी चाहता हू उनने वहा हरकत की है आपको मालूम है, आपको मालूम है, आपकी साथ से हम लोगों क्या हालत हुई, इसमारा भूंगी तक भाग दिया, आप लोग कालेज़ में रहने के काबिल नहीं है, मैं आज ये आप लोगों और इस्टिकेशन कराऊँगा, प्रिंस्पिल के सामने आपको पेश करूगा, वस करते हैं आप, जी हाँ, अच्छा, मैं आप लोगों और इस्टिकेशन नहीं कराऊँगा, मगर आप लोगों मैं पचास-पचास रुप एधर पारा करता हूँ, यार फाइन वाइन तो दे लेंगे, मगर तूने ये सब बता के बहुत बुरा किया है, यार अजीब बात करते अगर तूम मेरी जगा होते तो ये सब बरदाश्ट कर लेते, ये सब उस दलीब की कारस्तानी है, अच्छा? वे तो उे ही तो मी नेह, है, है भी है मैना ही है अच्छा पारा करते हैं अच्छा कहा है लेता कग्षाक्सक्र अच्छा मेरी out प्रस्टा करते हैं करते हैं झाल पाल पाल झाल recurू ए्फ, हाएब और एक對 मने क constitution wn पोड़ी ए्व, कर एक BEN- ought जहाझ थाइपै झाल झाल में तर एक description प्रहर,ół Hackर जाद बटार एकिना इस सिलसिले में जुगनू को रस्ता कशी और दूसरे खेलों में एस्येस चम्पियन के ये इनाम दिया जाता है और ये दूसरा इनाम जुगनू को कालीज में सबसे अच्छी स्कीकर की एस्येस से दिया जाता है जुगनू बहर मुबारेक हो मुबारेक ये कब तो बहुत अच्छा है अरे, यह घड़ी भी मिली है, यह भी तो चांदी की है, चांदी की, बाद अच्छी है माँ करना बेहन, नहीं, कोई बात नहीं मेचिन सहाब, आज मैंने लड़कियों को खाने पर बुलाया है, अगर आप इजासित दें तो मैं जबनु को ले जाओ अच्छा, तुम ले जाना सकता, मगर होस्टल में जल्दी वापस लाना है यह यह मेचिन, थैंक यू वरी मुच, क्यों दानी अब ही तक नहीं आए, शशी हलो लता, हलो सूरज, तुम यहां रहती हो क्या, यही मकान है, तुम कहां जा रहे हो मैं, मैं शशी को मोना क्या छोड़ने जा रहा हूँ अच्छे, चाहे तो पीते जाओ, लता से बाते हो रहे हैं फिर कभी आएगे हैं नमस्टे बहन, नमस्टे बढ़ें से बुला रही थी बिचारी का दिल ठूट गया होगा अरे भाई मैं खुद थोड़ी गया था लदा ने रोक लिया कहने लगी कि चाय पीते जाओं इसमें मेरा क्या फुसूर है तो पर प्र पियो नहीं सेमझ कर चाइ सब्सक उसे और फिर और बहुत सी चीज हो गहएर वगयर वगयरा वगयरा प्र आप ढागे में क्यों कि यहाद अच्छा क्यों प्लाटा कॉस्धाइ जाएए जाए जाया अभी तक वहां कोई दूसरा अजी आप जैसे कितनों को वो रोज चाय पिलाती है देखिए आप लटा से न मिला कीजिए वो अच्छी लड़की नहीं है आप बदनाम हो जाएंगे बैटो जुगनु आज की काम्यावी पर तुम्हें मुबारकबाद देने के लिए मैं कितना बेचैन था जब तुम फरस्टाती है यही चीज़ चाहता था कि दोर कर तुम्हें उठा लूँ उठ भी सकता आपसे मेरा बोच सरांखों पर अरे काश मैं तुम्हारा यह बोच तमाम जिंदगी उठाए रखता जी और यह भूल गए कि आप हार गए रस्टा कशी में हम खेंच लाया आपको अर्जी रस्टा तो बड़ी चीज़ है भगवान किसम कच्चा धागा भी होता तो खेंचाते आप तक जाए आप तो मजाख करते हैं मजाख नहीं चुदी अब मैं तुम्हारे बहुत करीग के चाया इसे तुम प्रेम समझो ही अद्वीगानी मुझे मौकाद हो कि मैं तुम्हे सब कुछ कुछ कजा सकूँ चलोगी मैं असाथ पहे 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 पहेंगी शर्बत पीयोगी जाया अब तमीज पहले जुगनू को दे जुगनू को जुगनू बहेंगा खुद मीची है वो क्या पीएंगे खाना तयार है लगाया जया अभी इतनी जल्दी क्या है अभी नहीं खाएंगे अभी तो शशी से गाना सुनेंगी शशी सुनाया तुमने म्यूजिक में बहुत कुछ सीख लिया अरे इसका तुकुई साब ने इतना बहुत गाती और इतना बड़ा नाच ती आज कल यह तो बिलकुल वेगदमू सुनाओ गाना सुनाओ शशी सुनाओ शुनाओ भी अच्छा सुनाओ देसके पर कै परंगी छिप जामें ते हमें देस के पुर के फरंगी से फिजाओं में कही देस के पुर के फरंगी से फिजाओं में कही नाचती गाती महकती से हवाओं में कही एक शहजादे को आई एक शहजादी नजल जिसको बढ़ते देख शहजादी ने बीटा ली नजल नौजमा ते दोन वो और धड़तने निम की जमा गोया कम सिन देव ताके खेलने का था मका सामना होते ही बस कितीर से खायल हुए जैसे दोनों इश्ग के दरबार में सायल हुए फिर मुलाकाते बढ़ी और प्यार नी अंड़ाई ली जिन्दगी भर साथ देने की कसम खाई गई एक दिन कशुती में बैठे राज दिल सहते चले उभुरी उभुरी शोप लेहरों पर गुन गाते चले ये अचानक छाए बादल जोर का तूपा उठा गिर गई कश्टी फ़र में कापूं का दिल गया जोर मौजा में हवा का शोर है साप खतर दो मथे सह में के जैसे मौत आती वो नजर बे मदद मजधार में वो खौप से चकड़े हुए थी जमानी को जमानी ये सरा पकड़े हुए आया एक जालिंथ पेड़ा काप शहजादे का हाथ गिर गई पाने द शहजादी चुटा दोनों का साथ चाया आँखो में अंदेरा उस पे पिजली सी गिरी तूटा शहजादे का दिर दू भर हुई अब जिंदगी गुम्र भर वो साथ देने की पसम यादा गई फोट कर पाने में उसने भी वही पर जान दे ले आय या देब उनका जहां से नित गया ना मौनिशाद फत्म होती है यहां पर दो दिलों की दास्ता फत्म होती है यहां पर दो दिलों की दास्ता जुगनु तुम क्यों उदास हो गई? अरे हम लोग यहां घूमने फिरने के लिए आया है या इस तरह चुप बैटने के लिए सूरज बाबु वही शहहझदे की कहानी यादा रही है कितने वद नसीब थे दोनु अरे तुम भी अजीव हो वह कहानी ती कुछ थोड़ी थी कुछ भी हो दोनों महपत में कितने इपके थे बिचारे शहझदे ने शहझदी के लिए अपनी जानते दी तो इस शहजादे को तुम क्या समझती हो है, वक्त आने पर यह भी जान दे देगा अगर शहजादी मर गई तो शहजादा भी यही जान दे देगा सच? वादा करता हूँ, अच्छा मिलाओ हाथ देखो वादा करती हो ना, कि हम दोनों जिन्दगी भर एक दूसरे का साथ देंगे करती हो वादा करता हुआे साथ, समयो को prayer 씨 भी साथ ऑादा होगगोगे सριाकी का सुचा मिलाओ समयो मुलाबफिए लेका कुआे साथ, लेका कुआे सा barrier का कुआे सा उाकी हो हाऍ अ přती होगगे साथ, अर्षा भी समये को मुलाओ भादा हुआे मुलाओ इनको तो डबल निमुनिया हो गया है इनकी जानत कब से हुई है डप्टर साब आप जानते हैं लड़के जिस पदर शरीर होते हैं दो तीन दिन से इसकी बहुत तबियत खराब थी बहुत सब बुखार था लड़कों ने मदाख गया इसे उठाके ले गए बहार तालाब में डाल दिया उसी वक्त से यह हालत हो गई जरा पेपर दिजिए जरा पेपर दिजिए राउट दिले बेटा दिले बेटा दिले अभी इनकी आख लगी है क्या हुआ इसे आप तशीव रखिए घवराजे नहीं तब इनकी तबियत तो बहुत खराब हो गई थी डबल निमूनिया हो गया था निमूनिया? आगे देखिए कर कहीं जहर ना दे दिया जाए आखर बात क्या है? आप तक साथ साथ क्यों नहीं कहते हैं? साथ वो आपके गउं की लड़की जुगनू है ना? जुगनू? जी हाँ जिसारा खुलूनिया है जुगनू नमस्ते चाटे जी, कैसे तश्रीफ लाए? तुम्हारे होश ठिकाने करने ऐसी असान परामोशी, ऐसी नमक हरामी जिस बरतन में ख़आ उसी में छेट करो तुम्हारी जिंदगी के बुचते हुए चिराग को अपने दामन की आर्थ से बचाया तो इसलिए नहीं के मेरा ही दामन जला डालो मेरा ही घर फूग दो मैंने तुम्हें अपनी लड़की की तरह पाला था आपके घुसे की वज़भ मैं अभी तक नहीं समझी तुम्हारी वज़े से लड़कों मेरा काबत का जोश जान लेने और जान देने तक पहुँच गया है आप क्या कह रहे हैं चाचा जी तुम्हारी वज़े से दिलीब को जमाल गोटा दिया गया उससे बचा तो बुखार होते हुए उसे पानी में डाल दिया जिसकी वज़े से उससे निमूनिया हो गया यह सब कुछ तुम्हारी वज़े से हुआ शायद आपको मेरे खिलाफ की ने बहकाया है मैं सिर्फ यह कहने के लिए आया हूँ मेरा तुम्हारा आज से कोई वास्ता नहीं पढ़ो चाहे जाहिल रहो ठीक मांगो दर्दर मुझे असोत नहोगा मैं तो अपने दोस्त के एक लड़की समझ कर तुम्हा जिंतत करता रहा लेकिन अब यह समझूँगा कि निपकी करके दर्या में डालता रहा मैं तो यह समझती थी कि मेरे पिता ने मरते वक्त आपके पास रखम छोड़ी थी मेरी ताम उसमें से हो रही है इतनी रखम छोड़का मरे थे आपके पिता जी वो तुम्हारे खाने के लिए भी काफी ना होता मैं दोस्त की लड़की समझ कर पढ़ाता रहा यह मुझे मालूम न था आपका हैसान सराँखों पर अब आपको कभी तकलीश न दूँगी तो मेरा भी तुम जैसी लड़की को दू ही से सलाम आएंदा कभी मेरे घर का रुखना करना बहन तुम्हारे माबाप मर गय हाँ हाँ और जिन्होंने बाप की तरह पाला था वो भी साथ छोड़ गय यह तुम्हारे सगे चाचा नहीं थे सुन तो चुकी हो सब कुछ मगर तुम पी यह इन्जाम कैसे आया किसमत जुगनों जो हुआ सो हुआ तुम इतनी फिकर क्यूं करती हो मुना तुम बाहर मेरे लिए एक छोटे से मकान का इंतिजाम कर तो क्यूं अब मैं यहां होस्टल का खर्च नहीं बर्दाश कर सकती है बाहर ट्विशन वगएरा करके अपनी स्टुड़ी पूरी कर लूंगी हलो सूरज हलो आँ हाँ चाइटी दो नहीं मैं जराब कहते हैं जिसको इश्क खलल है दिमाग का चलिए हो चलिए हो किसी के अंधेरे घर में चमक रही हाँ आप तो मदा करती हैं कहा है जुगनु मैं तुमसे माफी मांगने के लिए आया किस बात की देखो ना मेरी उज़े से तुम पर कई आफ़ते आए यहां तक कि बोर्डिंग भी छोड़ना पड़ा वही मैं बहुत शर्मिंदा हूँ और तुमें वापस बोर्डिंग ले चलने के लिए हो समझे बोर्डिंग तो मैंने अपनी मर्जी से छोड़ा है देखो बहान ना मत करो शशी ने मुझे सब कुछ बतला दिया है तो फिर आप क्यो जित कर रहे हैं जहां से एक बार निकले फिर वहां क्या जाना जुगनो इत्मे नान रखो तुम वहां पहले से जादा शान से रहोगी आखिर मैंने कोई इतना मुफलिस तो नहीं हूँ आपका बहुत बहुत शुक्रिया जानते हूँ आप रायरहब के लड़के हैं देखो यह कहकर तुम मुझे शर्मिंदा कर रही है तुमको बोर्डिंग चलना पड़ेगा चलना पड़ेगा और चलना पड़ेगा बोलो तुम मेरा कहना मानोगी मानोगी आप कैसी बातें कर रहे हैं जरा सोचिए आपके हमारे दर्मियान जो मैटन साहिबा की दीवार खड़ी थी वो अब गिर चुकी है उसे आप फिर खड़ी करना चाहते है वोडिंग की चार दीवारी में आतरा आ सकेंगे हमारी मुलाकाते आजादी का राग गा सकेंगे बोलिये अपिजे शुक्त हो गे याउ जंब हमारी खुशिश्कष्मती से हहता वाया पिताजी, दो सो रुपए में अब मेरा गुजर नहीं होता पिताजी, अब से मुझे आप चार सु रुपए महीना खर्च दिया कीजिए पहले ये बताओ कि ये क्या है पिताजी, वो कॉलिज के लड़कों के वज़े से खामखा मुझे पर भी जुर्माना हो गया तुम्हारे ये आए दिन के जुर्माने में कहां तक भरता रहूँ उपर से दो सो रुपए और फजूल खर्ची के लिए मांगते हो क्या मेरे पास खजाना रखा है पिताजी, चार सो रुपए खर्च एक राय साहब के बेटे के लिए ज्यादा तो नहीं यही तो तुम्हारी गलती है बेटा जो तुम मुझे अमीर समझते हो ये आप क्या कह रहे हैं पिताजी? ठीक कह रहा हूँ मगर ये सब साथ उसामान, नौकर, चाकर, मोटरें वगयरा आखिर पिताजी ये सब अमीरी ही के निशानी तो हैं ये जितनी चीजें तुम देख रहे हो, सब गिर्वी हैं मेरा रुआ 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 करजदार है, हताके ये मकान भी और ये जो आए दिन इतनी बड़ी बड़ी पार्टियां और दावतें दी जाती हैं वो? ये सब लोगों का मुझ बंद रखने के लिए हैं लोग यही समझते हैं कि मैं बड़ा अमीर आदमी हूँ जब चहूं सारा करजदा कर दूँगा बेटा अपना भर्म रखने के लिए ऐसा करना ही पड़ता है अगर ऐसा ना करूँ तो दूसरे दिन मेरी सफ़यद कोशी खत्म हो जाए और लोगों के तकाजे मेरी रायसादी, मेरी इजज़त आबरू और रख रखाओं को खाक में मिला देंगे पताजी जब भगवान ने इस काबिल नहीं रख़त तो इस जोटी नमाईश से क्या खायदा अईसी अमीरी से तो खलीवी है अच्छी तो मौत तो हम जैसे शहरीफों की है अमीरों की तरह जीना चाहते हैं। और गरीबों से भी बतर हालक में मरते हैंं तो फिर इस मुलम्मे से क्या खायदा जब पीतल सोना नहीं बन सकता तो उसे पीतल कहने में क्या हरज है अब तो इस दर से सच नहीं बोला जाता क्य छूट कायत खुल जाएगा सुने का मुलम्मा उतर जाय जगा जगा पीतल के धबे-बूरे बुरे मालूम होते हैं पिदाजी, आज ये मालूम करके कि हम लोग गरीब हैं, दुख तो जरूर हुआ है, लेकिन साथ ही खुशी भी हुई क्यों, खुशी किसी वज़े से हुई? जब कि हम खुद गरीब हैं, तो फिर मेरी एक गरीब लड़की से शादी करने में अब तो आपको कोई अतराज नहीं होगा मैं समझा रही, मेरा मतलब जुगनू से है जुगनू का भूत अभी तक तुम्हारे सर से नहीं उतरा, ये कभी नहीं हो सकता मैं तुम्हारी शादी एक बहुत बड़े घराने में तै कर चुका हूँ जानते हो तुम्हारे उस रोज के किसे से सेट प्यारे लाल के यहां की बात खत्म हो गए जहां से दो लाग की नच दौरी मिलने वाली थी, लक्षमी घरा आते रह गई पिता जी, ये समाज के बनाये हुए बेहुदा रिवाज से आप इस वक्त फाइदा उठाना चाहते हैं ये न भूलिए कि आपको भी एक दिन इसका शिकार होना पड़ेगा क्या मतलब? अगर इस वक्त मेरी जगा शेशी जमान होती तो आप दो लाख रुप्या जहेज दे सकते थे? जानते हैं हंदुस्तान की कितनी खरीब लड़कियां खुदखर्च संसार वालों का मुमांगा जहेज और रुपिया न दे सकने पर माबाप की आप रुप का कलंक बनकर कुमारी सिंदगी गुजार रही है मैं तुम्हारा लेक्टे सुनना नहीं चाहता कान खोल कर सुन लो कि तुम्हे वहां शादी करनी पड़ेगी क्यूंकि वहां से मुझे इतनी दौलत मिलेगी कि मेरा सारा करदा उतर जाएगा सुन लिया माताजी मैं सब कुछ सुन रही थी हम लोगों पर वक्त ही ऐसा आन पड़ा अगर आज हमारे दिन अच्छे होते तो मेरे लाज तुम जिसका हाथ ठाम कर ले आते मैं उसको बहू बना ले दी मगर आज तुम्हारे गरीब माबाप को तुम्हारी मोहबबत की खुर्बानी चाहिए मोहबबत छिंजाने के बाद मेरे जिंदगी में क्या रहेगा मात? देवी देवताओं को तो गंगाजल से भोग दिया जाता है तुम्हारी लक्षमी को आँसो ही पसंद है मैं तुम्हारे दुख को अच्छी तरह समझती हूँ मगर अब क्या किया जाए बेटा मजबूरी है अब हम लोगों की इज़त तुम्हारे हाथ है मगर ये भी तो नहीं हो सकता कि जुगनू बदनसीवी के अंधेरी रात में सिर्फ इसलिया कुचल दी जाए कि उसमें दौलत की रोश्णी नहीं मगर अब तो धनी राम की लड़की से बात पकी हो चुकी अवलाद की जिंदगी का सौधार रुपए से मत कीजिये मां ये बहुत महिंगा पड़ेगा क्यों क्या बात से क्या बताओं चलती ही जिद की आँच लोगों तक पहुंक रही है सक्ती के साथ तकाजे शुरू हो गए क्या हुआ सेथ शादी डाल का मुनीम आया था उन्हेंने बड़ी सक्ती के साथ रुपए मंगवाया तो तुमने क्या जवाब दिया जवाब देने की हमत होती तो इतना सुनता ही क्यों अब तो मेरी इज़त आबरू सूरज के फैसले पर है वो किसी तरह मान ले तो सब करदादा हो सकता है मैं समझा समझा कर ठक गई उसके दमाग में एक ही बात बैट गी है कि हम गरीब हैं तो घरीब समझने में क्या हर्च है और शादी के लिए जोर देती हूँ तो कहता है जान दे दूगा वो क्या जान देगा, जान तो मुझे देनी पड़ेगी कैसी बाते करते हो सूरज की माँ, अगर वो ना माना भगवान की सौगन खा कर कहता हूं कि मैं जहर खालूंगा जुगनू, बेटा जुगनू कौन? जुगनू, बेटा जुगनू कौन? माता जी, आप इस सब, खैर ये तो है? हाँ बेटा सब खैर ये तो है आईए, आप अकेली आई है सूरज बाभू को तो साथ ले लिया होता सूरज ही के बारे में तो बातचीत करना है उसे साथ ला दी, तो उसके सामने बाते कैसे करती? शेशी तो अच्छी है ना? शेशी तो आथो पहट तुम्हारी दारीफ किया करती है और सूरज तो है ये तो आपकी मिर्वानी है मैं तो आपकी दास्ती हूँ मैं भी तुमको शेशी से कम नहीं समझती है ये मेरी खुशकिसमत ही है कि आप मुझे ऐसा समझती है बेटा मैं तुमसे कुछ मांगने आई हूँ मैं आपके हुक्म से बाहर थोड़ी हूँ माता जी मैं तुमसे हाहा कहिए कहिए ना तुम सूरज का ख्याल जिल से निकाल दो है? ये क्या आप कह रही है ये नहीं हो सकता हर्गिस नहीं हो सकता आप मुझ से ऐसी चीज मांग रही है जिसका देना मेरे बस में नहीं मुझे ये ना मालूम था कि आप शहद के बदले जहर देने आई है बेटा तु मेरे सूरज को मुझे दे दे तु मुझ से जो मांगे मैं तुझे दूँगी आप अपनी दॉलत से मेरा प्यार मेरी तमाम जीवन की पूजी खरीदना चाहती है मेरा क्या फुचूर है मेरा क्या गुना है जहां मुझ से सूरज को छीन लेना चाहती है बताइए मेरा क्या गुना है बेटा तेरा गुना सेरी गरीबी है हो मा, मैं गरीब तो हूँ भगवान, तेरी इस दुनिया में गरीब होना सबसे बड़ा पाप है तो तुने मुझे गरीब क्यों पैदा किया मुझे गरीब क्यों पैदा किया भगवान मा, मैं पहले ही से बरबाद हूँ मुझे और बरबाद ना कीजिए मुझे आपके सहारे की जरूरत है मुझे अपना हार दीजिये उल्टा गड़े में लाटके लिए हम खुद एक भयान गार के मूपर खड़े हैं हमको तेरी मदद की जरूरत है हम भी अमीर नहीं है घर बार, साथ उसामान, सब रहन है इसलिए मैं सूरज कभया एक मालदार लड़की से करना चाहती हूँ कि हमारे दिन फिर जाए हमारा करदा अदा हो जाए आप धन दौलत के लिए गरीब की जिन्दगी बरबाद करना चाहती है अपने सुख के लिए मुझे तुखी देखना चाहती है बगवार, ये दौलत के लिए मुझे सूरज को मांगते है और मैं सूरज के लिए तुझे दौलत मांगती हूँ बगवार मेरी बिसुन, तुख्या लाचार गरीब किसन मुझे अमीर कर दे, ताके इनका मुसोने चांदी से भरकर मैं अपना प्रेम घरीच सकूँ बगवार बेटी, हम में से एको फुर्बानी देनी ही होगी तुझे सूरज को छोड़ना होगा या हम लोगों को जहर खाकर दुनिया छोड़नी होगी तेरी एक ना से खांदान का खांदान तबाह हो जाएगा बेटी सूरज के पिता को जहर खाना पड़ेगा मुझे अपनी जान देना पड़ेगी सूरज दर्बदर की ठोक रिखाएगा लोग उस पर उंगलिया उठाएगे उसे जरील समझेंगे तू यह सब देख सकेगी हमारे मौत के बाद सूरज तेरे साथ सुक्वी रह सकीगा बेटी सूरज के लिए तेरा प्रेम तुझ से यह कुरबानी मेंग रहा है तू सूरज को तबाही से बचा सकीए कहदे कहदे तू सूरज से प्रेम नहीं करेगी कि दिल से को हुआ मैं तुस्ते दामन प्हेला कर अपने सौहाग की भीग पांगती हूँ मैं तेरे पाउ पुर्दी हूँ इस वत न मेरे खांदान की लाज और सुरज की जिन्दगी तेरे हाथ है अगर यह खरीब की उसुरबानी से आपके खांदान की लाज बश सकती है अगर मेरे बर्बादी से सुरज की जिन्दगी बन सकती है तो मैं तो मैं बर्बाद हो जाओंगी सुरज को तबाह नहीं होने दोगी महा सुरज को तबाह नहीं होने दोगी पेटी, अगवान तुझे हमेशा सुखी रखे मैं चांदती हूँ, तुझ पर क्या बीद रही है पेटी, सूरज को ये बात नमालूम होने पाय पादा कर, तु अब कभी सूरज से नहीं मिलेगी वादा कर, वादा करती हूँ, मा मैं तेरा ये इसान मरते तम तक नहीं भूलूगी अच्छा बेटा, मैं जाती हूँ कहीं सूरज को नमालूम हो जाए माँ मैं बस बरेश दाओं से एक बार और मिलूंगी पिर भागरी पार उन्हें देखना चाहते है। अच्छा वेटी, तू अब सो जा। वगवान, वगवान, तूने गरीबों को दिर ही बढ़ा दिया है। इसमत नहीं, इम्मत और ताकत बख्षी है तो दूसरों के लिए, अपने लिए नहीं। ये तेरा कैसा नहीं है फगवान। जुगनू, आखिर क्या बात है। तुम बताती भी नहीं। सुभा से रो रोकर तुम्हें बुरा हल कर रखा है। बात बात पर रोई देती हो। सुरच से लड़ाई हुई है। बोलो, बोलो तुम्हें मेरी तुम्हें। कल रात बड़ा भयाना खाब देखा था। पागल गहिंकी। खाब हमेशा उल्टा होता है। जितना भयानक होगा उतना ही अच्छा। मगर मेरा तो जीवन का खाब था जान लेवा। तुम तु महबत में पागल हो गई हो। लो शहजादे सहाब आ गए शहजादे को मनाने के लिए। रूट जाओ और रूट जाओ मूख ले लो। अलो, क्या बात है। जुगनू। तुम रो रही हो जुगनू। क्या हुआ माने? इन ही से पूछे। सुभा से ये वक्त हो गया है मनाते मनाते। क्या हुआ जुगनू। आखिर बोले तो क्या बात है। कुछ नहीं सूरज बाबू। माँ बाप यादा रहे हैं। अरे बस इतनी सी बात। लो, माँने समझा जाने को बहुत बड़ी बात हो गई होगी। अरे लोगों के माँ बाप पर हमेशे ही जिन्दा रह करते हैं पगली। मरना ज्यादा अहसान है मरमर के जीने से। जोू। क्या बात है जुगनू, क्या बात है। जुगनू, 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 यह क्या मामला है मोना। मेरी खुद समझ में नहीं आता। मैं तो समझी थी शायद आप से कुछ लडाई हुई है। अरे नहीं हमसे कोई लडाई वडाई नहीं हुई। जुगनू, जुगनू, तुम्हें क्या हो गया है? सूरज बाबु तभीयत बहुत घबरा रही है अरे तो ठीक हो जाएगी, उसमें इतना घबराने ही, क्या जरूरत है? चलिए हम लोग बाहर कहलें चलें हाँ, हाँ, जरूर चलेंगे जरूर मगर आज नहीं देखो न जुगनू, इस वक्त तभीयत ठीक नहीं है मेरी तभीयत बिल्कुल ठीक है आज की रात, जी चाहता है घूम फिरकर गुजारें चलेंगे, कल नहीं आज की रात चांद पूरा है, कल से घठना शुरू हो जाएगा क्या हरच है सच बाबू, चल जाएगे न घूमने के लिए बस जो कुछ है आज की रात आज की रात आज की रात सादे दिले पुर दर्द नाचे आज की रात कॉल पुल पत्का जो हसते हुए तारों ने सुना कॉल पुल पत्का जो हसते हुए तारों ने सुना सबसे चुक कर जिसे दो प्रेम के मारों ने सुना सबसे चुक कर जिसे दो प्रेम के मारों ने सुना खाफ की बात समझ इसको हकीकत न बना आज की राद साजे दिले पुर तरग न चे आज की राद अब है अर्मानों पे चाये हुए बागल काले पूट कर रिसने लगे है मेरे दिल के चाले आँख भर आई छलकने को है अब ये प्याले मुस्कुराएंगे मेरे आई पे दुनिया वाले आज की राद साजे दिले पुर तरग न चे आज की राद बेबसों पर ये सितम बेबसों पर ये सितम को बेबसों पर ये सितम को बेबसों पर जमाने ने किया किल खेला तक मुहबता दूरा ही रहा किल खेला तक मुहबता दूरा ही रहा खाय तकदीर के तकदीर से पूरा न हुआ ऐसे आनी की जुदाई मुझे मालूम न था आज की राप साधे दिले पुर दर्द न चे साधे दिले पुर दर्द न चे आज की राप क्यों आज कालेज जाने का इरादा नहीं है तबियत अच्छी नहीं है मोना यहां अकेली पड़ी रहोगी तो तबियत और ज्यादा उदास हो जाएगी कॉलेज चलो वहां लड़कियों में तबियत बहली रहेगी मैं अंदर आ सकता हूँ नमस्ते दिली बाबु आईए आईए जबलू मैं तुमसे बोर्डिंग मिलने गया था मालूम है तुम यहां आगई हो तुम अच्छे हो गए चाचा जी कैसे हैं उन्ही का संदेशा लाया वो अपने उस दिन के किये पद बहुत पश्टा रहे थे और कहा है कि उस दिन गुस्से में जो कुछ कह दिया था उसका ख्याल न करना हम उसी तरह तुम्हारी देख भाल करेंगे और यह रुपए दिये हैं रुपए उनका बहुत बहुत शुक्रिया अभी रहने दीजिए जब जरूरत होगी तो ले लूँगी क्या बात हुई जगनू किस सोच में पड़ गई दिली बाबू तुम बड़े अच्छी मौके से आ गए क्या मतलब चलिए मेरे साथ मैं आपको समझाती है हाँ हाँ चलिए जगनू अभी सुरज बाबू भी आएंगे तो उनसे कह देना कि दिली बाबू गाउं से आये थे मैं उनके साथ बाहर गई हूँ चलिए दिली बाबू तो तुम मुझे यहां क्यों लाएं घरी पर साफ साफ इंकार कर दिया होता इंकार तो नहीं करती जगनू तुम आज खोई-खोई क्यों हो बहुत परिशान मालूम होती हो मैं खुद नहीं समझ सकती अपनी परिशानी परिशानी मैं दूर कर सकता हूँ बताओ क्या बात है वाकई मुझे तुम से यही उमीद थी आखिर हम दोनों बच्पन के साथी हैं न मैं मुद्द से इस दिन का इंतजार कर रहा था कि कब तुम मेरी बनोगी तिली बाभू सीन खतम हो गया वो बच्मन का जमाना था आप फूल जाए मैंने मुद्द भी सब कुछ भूला दिया हैं यह यकायक तुम्हे क्या हो गया मेरी तबियत बहुत घबरा रही है आप मेरा कभी पीछा ना कीजिएगा मैं जाती हूँ आ गई आप कहा गई थी दिली बाबू गाउं से आये थे उनके साथ बाग में घूमने गई थी यह तो मैंने भी अपनी आखों से देखा था यह वही दिली बाबू है ना जिनकी वज़े से आज आज आपकी यह आहलत हुई जिनके बाप ने आपको जलील करके बोर्डिंग से निकाला अब फिर उसी से मिलने गई आप कुछ नहीं कह सकते आपको मालू है उनके पिता के क्या क्या अहसाना था मुझ पर बरसो नमक खाया है मैंने उनका लड़की बनके तो नमक का हक अदा करने गई थी उनके साथ आप सुनिए मैं आपसे साफसाफ कह देना चाहती हूँ मेरा आपका निभाध नहीं होसकता मैं दौलत चाहती हूँ जआ आप नहीं दे सकते क्यूंकि आप खुद गरिव हैई महबत के दरमयान दौलत का सवाल हाई गया ये महबत का नहीं मेरी जिन्दगी का सवाल है, दिली माँ बाप का अकेला है, उसकी तमाम दौलत मेरे कदमों में होगी, उसके दिल की मलिका घर की रानी बन कर हुकूमत करूँगी जुगनू, तुम इतनी जलील हो, इतनी मकार, सुरत बाबो तुम क्या समझा था और तुम क्या निकली ये नहीं जानता था के मुलनमा एक ही रगल में उतर जाएगा वहबत के बहाने तुम्हें दौलत की तलाश थी, तुम्हारे काम दिल की ध्लकन नहीं रुपा की जंकार सुनना चाहते थे तुम्हारी सूरत में मैंने अपनी प्रेम का रूप देखा था सोस मैंने गलती की दोका खाया जो आज तुम्हारे हाथों इस तरह जलील हुआ है, मैं जाता हूँ मगर याद रखना, आज जिस तरह तुमने मुझे जलील किया है कल तुम भी इस से जलील होगी जुगनू क्यों सूरज बाबू, जुगनू से जगड़ा हो गया कहते हैं जिसको इश्खलल है दमाग का मुझे इस वक जाने दो लगा जी, छोड़िये भी इस सब बातों को, आईए चलिए चाय के आईए भी, चलिए अरे बेटा, खाना खाले, फिर पानी पिना मैं खाना नहीं खाऊगा सूरज, तुझे क्या हो गया है आज कई दिन से देखती हूं, तो खोया-खोया रहता है न तो खाना खाता है, न वक्त पर घर आता है क्या करोगी पूछ के माँ? बेटा, आखिर मैं माँ हूँ, मैं न पूछूँगी, तो और कौन पूछेगा? पूछने से कहीं दिल की सूखी हुई डाली हरी हुई है? बेटा, मैं उस दाली को हरा करने की कोशिश करूँगी जिस तरखत पर बिजली गिर जाती है, वो हरा नहीं होसकता माँ मैं उसे अपने खून से हरा करूँगी, इसी लिए तो पूछती हूँ, दिन बदिन तेरी हालत क्यों बदलती जा रही है? दुनिया बदलती ही रहती है मा, चान भी छिप जाता है, सूरज भी डूप जाता है अगर मेरी हालत बदल गई तो कौन सी नई बात है? दोनों थे कहमे के जैसे मौत आती हो नजर दोनों थे कहमे के जैसे मौत आती हो नजर दे मदद मजधार में वो खोथे जगड़े हुए फी जमानी को जमानी सरहा पकड़े हुए आया एक जालिम ठपेडा कांप शहसादे कहाथ फिर गई पाने में शहसाद दी चुटा दोनों काथ पान चुटा दोनों काथ तु यहां क्यों आया? यह शरीफों के आने की जगा नहीं है यहां बेवफाई, खुदगर्जी और मकारी पलती है खबरदार जो फिर तु कभी यहां आया, समझी? चल में साथ अमा, भाया, भाया मुझे अचादी है, भाया भाया, भाया क्या हो, क्या हो सूरज बाबू? क्या बात भी? कुछ नहीं हुआ अच्छो प्रहो तुम तुम सब एक ही थैली के चट्टे बट्टे हो छोड़ों से भाया क्या हो अच्छुनू? अब खबरदार जो तु यहां आया, समझी? चट्ट यहां बदला वफा का बेवफाई के सिवा क्या है मुहबत करके भी देखा मुहबत में भी दुखा है कभी सुख है, कभी दुख है अभी क्या था अभी क्या है युही दुनिया बदलती है किसी का नाम दुनिया है कभी सुख है कभी दुख है अभी क्या था अभी क्या है तड़पने भी नहीं देती मुहबत करने वालों का तड़पना किसने देखा है मुहबत करके भी देखा मुहबत में भी धोका है बड़े अरुमान से बादोंने दिल में घर बसाया था वो दिन जब याद आते हैं खले जा मुझो खाता है यहां बदला वफा का बेवफाई के सिवा क्या है बुला दो हो जमाना जब तुझे अपना बनाया था बुला दो ना में उलपत जब तुम्हारे लब पे आया था बुला दो वो कसम जो दिलाए थी कभी तुमने बुला दो वो कसम जो पे खायी थी कभी तुमने बुला दो तुर से तुम उसरे वुए रंगे जमाने को बुला दो हां बुला दो इश्क के सादा पसाने को कमनाओं की बस्ती में अंधेरा ही अंधेरा है किसे अपना कहे कोई जो अपना था पराया है यही दुनिया बड़लती है किसी का ना दुनिया है कभी सख है कभी दुख है अभी क्या था अभी क्या है मुहबत करके भी देखा मुहबत मेरी धोका है मुहबत करके बड़लती है चलो घर चलो जुगनू, मैं तो तुम्हारा दिल बहलाने के लिए सिनमा ले गई थी मुझे क्या मालूम था कि लट्टा तुम्हें जलाने के लिए सुरज को लेकर वहां भी बहुंच जाएगी ये सब किसमत दिखाती है मोना देखें अभी आगे और क्या-क्या देखना पड़ता है अच्छा, अब सोजाओ, आओ, आओ अभी अच्छा, तुम जाओ, मैं सोजाओंगी अच्छा, गुद नैट जो अच्छा, वो भी लेकर आओ, पल खाओगी तुम फल भी लाओ, आओ फल भी लाओ, तुम थक्छा, भी बिलकुल थक्छा तुम जी लाओग, तुम जी ब लाओगगा तुम जी लाओगगगगे ड्यल के लाओग है तुम जी जी ब लाओगगगे चार पुराने गुजरे जमाने चार पुराने गुजरे जमाने गुजरे जमाने गुजरे जमाने गुजरे बुलादो चांद नी राते चांद नी राते और मैं देख ले नारा प्यार की बाते और प्यार हमारा गुलु सकीना फिर भी पुला दें गुलु सकीना फिर भी पुला दें भी चुके है दिन जो सुवाने भी चुके है दिन जो सुवाने गुजरे जो माने तो भी बुला लो गर अपना तुम्हे हम बनाना सके मत संचों ये प्रेंग लिवाना सके गर अपना तुम्हे हम बनाना सके मत संचों ये प्रेंग लिवाना सके हम दुनिया से मज़ूर हुए तुम्हार भी हमसे दूर हुए तुम्हार भी हमसे दूर हुए दर्द ना जाना जीत ना संची तुम्हार लेगे हाँ अब तरकाने तुम्हार लेगे हाँ अब तरकाने गुद्रेंगे माने तुम्हे बुला लो नभी बुला आजुम्हार समझा समझा के ठक गया समझ में नहीं आता कि अब क्या हूँ तूटे हुए दिल को तसली होते देर लगती है धीरे धीरे राह पर आ जाएगा कहुन जगनू कैसे आई हूँ बेटा क्यों क्या हुआ तुम रोग क्यों रही हो दिल में तूपान छुपा कर चली थी यहां आकर आँखों से उमट पड़ा क्यों क्या तकलीफ है किसी चीज की जरूरत है सूरज कहा है अब सूरज से तुम्हारा क्या वास्ता दी हुरी चीज कोई वापस नहीं लेता आप लोगों ने सूरज मुझ से चीन लिया मगर मेरी महबत नहीं चीन सकते मगर बेटा तुमने तो वाइदा किया था कि उसको भूल जाओगी मैं अब भी अपने वादे पर काई हूँ मां मैं अपना तूटा हुआ दिलाव के पास जोड़ने के लिए नहीं आई हूँ ना अपना तुक्डा रोने के लिए आई ना अपनी मुसीबतें मुझ पर क्या-क्या बीत रही है वो भी नहीं आई हूँ तो सिर्फ इसलिए के मेरी कुर्बानी का कोई मकसद होना चाहिए मैंने जिसके लिए अपनी जिंदगी तबाह की अपनी उमीदें खाक में मिलाई अपना सुख चैन चोड़ा मा मैं उसकी यहालत नहीं देख सकती कि वो रात राज बर दूसरों क्या बढ़कता फिरे आप उन्हें सीजी रह पर लगाईए परना मेरी महबत का भी गला घोटकर आपको कोई पायदा नहोगा मा अब इस दिल में इतना खून नहीं है जो हांसू बढ़कर बहता रहे ए बंजी साइकल रहती है सूरज आ गया बेटी बेटी तुम जल्दी सी यहां से चली जाओ सूरज देखेगा तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी फिर कभी आ जाना इस तरफ से सूरज यह तुम आध्यादी रात तक कहां रहते हो यहीं जरा सनीमा देखने चला गया तो पतेज यह तुम्हारा हर रोज इतनी रात कहा तक घूमते भिरना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं और ना यह शराफत की दलील है क्या चाहते हो कि से धनी राम के यहां का रिष्टा भी तूट जाए हाँ बेटा कम से कम तुझे इतना तो ख्याल रखना चाहिए मैं कई बार कश चुका हूँ कि मैं शादी ही नहीं करूँगा तो जुगनू का भूत अभी तक तुम्हारे सार से नहीं उत्रा जुगनू उसका नाम मेरे सामने मतलो जिसे हीरा समझता था वो पत्थर निकला उसने मेरी जिंदगी बरबाद कर दी है मां तो उसे भूल क्यों नहीं जाते दुश्मन को कैस से भूल जाओ अगर बिच्छू एक तफ़ा डंक मारता है तो उसकी तकलीख तमाम मत याद रहती है अगर डाको किसी की पूंजी लूट ले जाए तो लुटने वाला उसको कभी नहीं भूल सकता एहसान करने वाला भुलाया जा सकता है अगर जालिम नहीं जान बूच कर अपनी जिन्वर बात करने से फाइदा किसी दूसरी जगा शादी क्यों नहीं कर लेते शादी मुहबत के सखम कमरहम नहीं है ये घाव हमेशा रिस्ता रहेगा ये आग हमेशा तुमा देती रहेती हमें तो शाम घुम में काटनी है जिन्देगी अपनी हमें तो शाम घुम में काटनी है जिन्देगी अपनी जहां वो खर्मगी है चांद ले जा चांदनी अपनी जहां वो खर्मगी है चांद ले जा चांदनी अपनी अगर कुछ थी तो बस ये थी तमना आकरी अपनी अगर कुछ थी तो बस ये थी कि तमना आकरी अपनी के तुम सा खिल पे होते और केश्टी डूबती अपनी के तुम सा खिल पे होते और केश्टी डूबती अपनी हमें तो शाम घुम में काटनी तकाजा है यही दिल का वही चलिए वही चलिए तकादा है यही दिल का वहीं चलिए वहीं चलिए वहीं चलिए वो मैं है फिल ओई जिस मैं फिल में दुनिया लुड़ गई अपनी मैं है फिल ओई जिस मैं फिल में दुनिया लुड़ गई अपनी हमें तो श्याम गुम में काटनी है जिन्देगी अपनी खड़ी भर के लिए आजा घड़ी भर के लिए आजा घड़ी भर के लिए आजा है तेरे दाम मन से शमय जिन्देगी अपनी भुजानी है तेरे दाम मन से शमय जिन्देगी इनकी हन्दियों में बुखाद बैच गया है तबदील आब हो वातिली किसी पहाद पर ले जाए या किसी अच्छे से सहनी तोड़िये खांसी की दवा में देता हूँ खांसी कम हो जाए तुम्हारा तब्यत कैसा है जुगनु तुम तो पहचानी भी नहीं जाते है खब्राओने जुगनु खुदा तुमको अच्छे करेगा जुगनु मैं डाक्टर के साथ जाती है अभी आजाओ और डाक्टर साथ की फीस तुम क्यों फिकर करती हो हम लग बहुत दिन के आने मांगता था मगर इम्तिहान था इसलिए नहीं आ सका मैटन साहबा कैसी है वो भी आएंगी तुम्हें देखने के लिए कौन है कौन है अंदर आओ जुगनु तुम्हारे ना होने से हम लोगों का कालिज में जी नहीं लगता हम शार कंपनी से आएंगे यह आपने चिट्थी वेजी ती आए आए बैठी अच्छा जुगनु हम लोग जाते हैं कालिज का टाइम हो गया हम लोग काल आएंगे अच्छा चरियो चरियो अच्छा नमुस्ते देखिए मैं यह सब कप बगरा बेचना चाहती हूं पेड़ा जी आप दीवाने से नीन मांगते हैं भीकारी से सुख का राज और टूबे हुए सूरज से दिन की रोश्नी ना तुम अपनी मर्जी से कुछ करते हो ना हमारा कहा मांते हो सूरज तुम इस दिल को बहुत दर्पा चुके हो आज तो तसली का एक लफ़ कह दो किस दिल से कह दो आप मुझे जिन्दा समझ रहे हैं मेरे दिल में तो आशाओं की चिता कप की धन्नी हो चुकी मैं तो अब एक चलती फिरती लाश होकर रह गया हूं अपनी आर्थी अपने कंदों पर खुद लिये फिर रहा हूं बेटा तुम्हारा बुड़ा बाप सर जुका कर अपने वादे की भीक मांग रहा है बाप समझ कर नहीं एक पिखारी समझ कर हां कह दो पिता जी आप एक बेगुणा लड़की की जिंदगी पर बात करेंगे इसका पाप किस के सर होगा अगर तुम इसे पाप समझते हो तो मैं ये गुणा अपने सर लेने को तयार हूँ अच्छा पिता जी मुर्दे को जहां जी चाहे उठा कर रख दीजिए अगर आपको मेरी लाशी बेचने में फाइदा है तो आपकी मरसी अभी खांसे को हो जाएगे ओना तुम्हारे बहुत रुपए खर्च हो चुके हैं लो इन्ही कुछ काम में लाओ है तुमने कहां से लाई किसी लगी ने दिये है जुगनू तुम्हारे कब बगार क्या हुए मैंने साफ करने के लिए भीजी है जूट बोलती हो तुम जिस तरह अपने वैने साफ करने के लिए भीजी है ना मौनम अब वो मेरे किस काम आते हैं बहुत अफसोस है जुगनू तुमने मुझे हमेशा गार समझा मौनम मा ये सारी बहुत अच्छे है और इसका जुमता भी हमें भी तो बताओ क्या-क्या दिया है राहत को मेमानों की वज़ा से फुरसत ना मिली अजो बहुत काफी सामान दिया है बिचारों ने पीता जी मुझे भी ऐसे सारी ला दीजिए अच्छा-च्छा बेटी सूर्ज की माँ सेड़ जी से नगदी की बहुत उमीद थी और वही कम मिली तो क्या हुआ जेवर तो बहुत कुछ दिये है कसर पूरी कर दी चलो जेवर ही से अपना काम निकल जाएगा अच्छा जरा दिखाओ तो क्या-क्या जेवर दिये है दीखो इतने खूबसूरत जेवर हैं बहुत अख्ये है वाकी बहुत खूबसूरत बने हुए है अब क्या होगा क्या ये सब दिखावे दिखावा था बड़े सेट बने फिरते हैं नाम बड़ा और दर्शन छोटे कितना बड़ा दोखा दिया हमको पीतल के जेवर उठा कर साथ कर दिये वो भी उते हैं उन्होंने अपना भरम रखा जुगनो जुगनो मुबारक हो जुगनो तुम्हारे नाम पर्स प्रेज निकला है यह देखो पचाथ हजार मुबारक हो जुगनो तुम रो रही हो तुम इंता खुश होना चाहिए पर्वान तुने दुख्या की फर्याद तो सुनी मुदर बहुत तेर के बाद शुचा मुदर लिए मुदर जिए मुदर लिए मुदर भी मुदर मुदर रहिए मुदर ने हाई हाई आखिर यह लव ज्रावा पुरा ही होगा प्रोपेसर और मेटर की जोड़ी तो पूम रहेंगा अरे यह ब्लैक एल वाइट जिसकी है ब्लैक एल वाइट और बचलों भी रखव रखव को रहें आपनों पैचिये बेब साथ कफ़े बदल के अभी आती है तुम क्या लाई है? मैं अपने घरी लाई हूँ अरे यह तो घरे जुगनो पहन की है तुम्हे कहां से मिल गए? यह मैं अपनी तिताची के तुकान से लाई हूँ यह वहां कैसे पहुंचे? सुना है के जुगनो के हलत बहुत खराब हुई है उसने अपना तमाम सामन बेच डाला इनके पिता पुराना सामन खरीते और बेचते है शायद वहां से लेके आये होंगे इंडू यह घरी मुझे दे दो और यह मेरा तुफा तुम लेले यह घरी मैं जुगनो बहन को दूगी मा मैं पहचान की है, यह घरी जुगनो बहन की है, जिसने उन्हें यही नामे मिली थी उस दिन देखने में मेरे हाद से गिर पड़ी, यह उससे दिन का निशान है अच्छा तो तुझे ये कैसे मालूम हुआ कि वो पैसे पैसे को मौताज है मेरे सहलिया ने बतलाया है मा मैं जुगनु बेहन की यहां जाना चाती हूँ ये घड़ी उनको वापस दूगी अच्छा तो जाकर दे दे मगर मुझे भाया मारेंगे मा वहां जाने से मना करते हैं उसे कहने की क्या जुरूरत है तो चुपके से चली जा अच्छा शाशी ले बेती ये रुपए उसे दे देना और मेरी तरफ से खेरियत पुछना अच्छा अब क्या फाइदा दवा और रुपया सब भेकार है तुम अच्छी हो जाओगी जुबनू घबराती क्यों हो अच्छा मैं ये रुपए अंदर लग देती हूँ कल तुम्हारे नाम पर बैंक में जमा करा जाए नमस्तर बहन शेशी आज कैसे भूल पढ़े बहन भाईया के दर से ना आ सके तबियत कैसी है तुम्हारे भाईया तो अच्छे है तुम्हारी भावी कैसी है भावी तुम्हे पसंद नहीं मैं तो ये चाहती थी कि आप भावी बन जाती पुरानी बाते हैं याद ना दिला दुख होता है माता जी तो अच्छी है माता जी ने आपको बहुत बहुत बूचा है और ये रुपे भी दिये रुपे रुपे क्यों क्या हुआ बहुत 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 शुक्रिया मैंने जो कुछ किया था वो इसकी खातर नहीं सुरज भावु की शुरश वहां से पेंसिल का आवज उठाना हलो शुरशी तुम कब आई नमस्ते आभी आई हूँ जुगनू तुमने अभी तक दवा नहीं पी यह क्या लिख रही हो तुम्हे तुम्हे अभी आराम करना चाहिए शुरशी तुम नहीं आई जुगन को देखने के लिए बहन भाया मुझे यहां नहीं आने देते मारते हैं मना करते हैं अभी मैं उनसे छुपके आई हूँ शुरशी यह लो यह माताची को देदेना लो दवा फिर अच्छा बहन मैं जाती हूँ नमस्ते अब तुम सोचाव जुदी शुरु शाशी महने मना किया था न फिर तु कई थी वाँ मुझे मान ने भेजा था माने भेजा था जुपनों बहन को पैसा देने के लिए पैसा यह क्या हुआ मा, आपने इसको जुगनू के पास क्यों बेजा था? मैं जुगनू बेहन के वहां से आ रही थी तो भाया मिल गए और ये रुपए उसे आपने क्यों बेजे? सुना है आजकल बेचारी की हालत बहुत खराब हो गई है और पैसे पैसे को महताज है इसलिए तरस खाकर कुछ रुपए भेज दिये मगर उसने ये चिट्थी में क्या लिखा है? चिट्थी? माता जी नमस्ते, मैंने जो कुछ खुर्बानी की थी वह सूरज की महबबत के खातिर की थी आपके इन रुपए ने मुझे बहुत दुख पहुचाया है मगर इतने नार रखिये मैं अपने वादे पर कायम रहूंगे जुपनू, कैसे खुर्बानी? कौन सा वादा? मैं कुछ नहीं जानती मा ये चिट्थी कह रही है कि आप सब कुछ जानती हैं और मुझे से चिपा रही है भगवान के लिए मुझे बता दीजीए, ये सब क्या है? मा, मैं पहले ही दुखी हो रहा हूँ मेरे दुख और न बढ़ाईए मेरे जिंदगी में इतनी हल चलना मचाईए कि उसकी थान न मिल सके वेता, इस दबी हुई चिंगारी को कुरे दोगे तो तुम अकेले ही नहीं सब जल जाएंगे अब चिपाने से क्या फाइदा है मा? जो होना था वो हो चुका मेरे अकलेजा फट रहा है मा, मुझे सब साफ साफ बता दो भगवान के लिए मुझे सब कुछ बता दो वरना मामता किसी को बेटा कहकर न बुकार सकेगी मा बेटा, तुम्हारा और जुगनों का सुक लूटने वाली मैं हूँ तुम्हारे पिता की मजबूर्यों से मेरी मामता उस घड़ी अंधी, गुंगी, बहरी हो गई थी मैं तुम लोगों का सुक न देख सकी तुम्हारे दिल तूटने की आवास को सुन न सकी अपना सुहाग बचाने के लिए उसका सुहाग मांग लाई वहां जाकर उसके सामने दामन पैलाकर तुम्हें मांगा उस गरीब के पास जो कुछ था रोकर, हसकर उसने सब कुछ दे दिया मां, अमीर के हां से मुलम्मा की हुए जेवर के सिवा कुछ न मिला और उस खरीब के हां से आपको सब कुछ मिल गया शायद यही वजह थी कि मैं उससे नफरत करना चाहता था मगर न कर सकता था उसे बुरा समझना चाहता था और समझना सकता था मां मैं जानता था कि मांता जनम देती है मगर यह न जानता था कि उगला भी घूट सकती है जुगनू, जुगनू, तुमने यह क्या किया, जुगनू? सूरज बाबू, आप आ गए, मेरी भी यही तो बना थी, मरने से पहले आखरी बार आपको देख लिए ऐसा मत को चुगनू, ऐसा मत को, तुमने बहुत पुरा किया चुगनू, मेरे माबाप के लिए तुमने अपने आपको बर्बाद कर लिया मैंने तो कुछ नहीं किया माने मुझे सब कुछ बता दिया है जुगनू, माने मुझे सब कुछ बता दिया इसमें उनका कोई दोश नहीं सब कुसमत में किया है मौना मेरा एनाम लाओ जुगनू, मुझे माफ कर दो मैं उनकी इस दो तरफाचाल को नहीं समझ सका जुगनू मैं नहीं समझ सका सच मैंने तुमें बहुत दुख दिया मैंने तुमें बहुत दुख दिया मैंने तुमें बहुत दुख दिया मुझे ना, खुशी में हुई तो शादी, और गम में हुई तो बर्बादी ये क्या होना? मुझे ना मिला है, मुझे ना मिला है, पचास हदार मुबारक हो जुना, मुबारक हो सूरज बाबू, मैं जिन्देकी भरा आप की रही मैं ये चाहती हूँ, मेरे मरने के बाद जो कुछ मेरा है, वो भी आपका हो तुम नहीं मर सकती जुगनो, मैं तुम्हें नहीं मरने दूँगा मैं तुम्हें नहीं मरने दूँगा, तुम मेरी हो जुगनो मैं तुम्हें चाता हूँ, मुझे रुपए की जरूरत नहीं है आपके माबाप को है उन्हें मेरी तरफ से दे दीजिएगा मैं बहुत शर्विंदा हूँ जुगनू मुझे और शर्विंदा मत करो मुझे और शर्विंदा मत करो अगर आपने उनको न दिया तो मैं समझूगी आपको मिश से महमन नहीं और मैं आराम से मर भीड़ा समयंगी ना उमीद नहों चुमनू तो अच्छी हो जाओगी तो भत जाया नखीजे चिराख का तेल खत्म हो चुपा आज कितनी मुद्द के बाद हम एक दूसरे से मिले हैं अगर वक्त मुले तो उस जगह जरूर जाईएगा जहां हमारी मुखबत शुरू हुई थी आँखों के आगे अंदेरा जा रहा है आपकी सुरत दूंदिली नजर आ रही है आपकी सुरत पा국तो wanna अंदेरा है जयमार अपकी तूस UM जयमार जहा है जयमार जुरत जयमार जयमार जय जयमार मेठी। जयमार बवकी जयमार सक्क दिए扩क! कर दो कि अ कि युछ झाल कि अ कि अ कि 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 अ कि गाह धैवार ये तका ये सही दाइब दया वारी पाजी ये लीजी मैं ले आया ले आया ये क्या है सूरत आप इसको नहीं जाने इसके लिए आपने प्रुने सब कुछ भुला दिया ये आपी दुनिया है आपकी मुहबट, आपका भग्मान पिताजी इस पर आपने अपनी और अउलाद को खुल्बाद कर दिया ये लिजे ये लिजे हैई ये से постоछे समयाँये पिताजी पताश हदा आगो देख क्या रहा है आप लेकि दूना हाद दोसे बेटिए सूरज आपको दौनक चाहिए था और आप नहीं चाहिए जिपी तची आपको और आप नहीं चाहिए सूरज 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 आया एक जालिम था तेरा कापा शहजादे कहाद फिर गई पाने मा शहजादी चुटा दोनों कादाद चाया आखो में अंदेरा उस पे पिछली दिली दिली तोटा शहजादे का दिल भर हुई अब जिंदगी वादा करता हूँ, मिलावाद वादा करते हूनों कि हम दोनों जिंदगी भर एक दूसरे का साथ देंगे वादा चुबनो कुम्र भर जो साथ देने की कसम यादा गई कोट कर पाने में उसने दी वहें पर जामती खिरो मुर्जा यहाद पिटा सुदान सुदान पिटान सुदान मुर्जा अए अखिर्ण जहाँ से मित गया नाम मून शाथ वत्म होती है यहाँ पर जो दिलों की दास्ताथ खत्म होती है यहाँ पर गोदों के तालबाद